नमस्कार दोस्तों, rajniti expert में आप सभी का स्वागत है। आज हम आधुनिक भारत के इतिहास से रिलेटेड हमारे एग्जाम्स में जो भी Important Questions बन सकते हैं उन सबको एक एक करके डिटेल्स के साथ कवर करेंगे। तो देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य का लक्ष्य घोषित किया गया? कोलकाता, मद्रास, नागपुर, लाहौर। तो किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य का लक्ष्य घोषित किया गया? लाहौर अधिवेशन में। लाहौर अधिवेशन कब हुआ? उन्नीस सौ उनतीस में। इसकी अध्यक्षता किसने की? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने। लाहौर अधिवेशन कब हुआ? उन्नीस सौ उनतीस में। किसकी अध्यक्षता में? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की अध्यक्षता में। और जो स्वराज्य है इसका शुरुआत कब और किसने की थी? स्वराज्य की मांग उन्नीस सौ छह में कोलकाता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी ने की थी। लाहौर स्वराज्य की मांग उन्नीस सौ छह में दादा भाई नौरोजी ने कोलकाता अधिवेशन में की थी और पूर्ण स्वराज्य की मांग लाहौर अधिवेशन में उन्नीस सौ उनतीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने की थी। नेक्स्ट है, बारदोली सत्याग्रह के नेता कौन थे? बारदोली सत्याग्रह के नेता कौन थे? पंडित जवाहर पंडित राजेंद्र प्रसाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, आचार्य जे बी कृपलानी। तो बारदोली सत्याग्रह के प्रमुख नेता थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। इनको सरदार की उपाधि बारदोली की महिलाओं ने दी थी। जब ये किसान आंदोलन में जो कर वृद्धि थी उसके विरोध में नेतृत्व कर रहे थे, तब बारदोली की महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल जी को सरदार कहकर पुकारा था। उसी के बाद महात्मा गांधी जी ने इन्हें सरदार की उपाधि से नवाजा था। नेक्स्ट है, वेदों की ओर लौटो किसका कथन है? रामकृष्ण परमहंस, विवेकानंद, ज्योतिबा फूले, दयानंद सरस्वती। तो किसका कथन है? दयानंद सरस्वती जी का। दयानंद सरस्वती जी को स्वामी की उपाधि दी गई। किसने दी थी? खेतड़ी के महाराजा ने। किसने दी थी स्वामी की उपाधि दयानंद सरस्वती जी को? खेतड़ी के महाराजा ने दयानंद सरस्वती जी को स्वामी की उपाधि दी थी। जो स्वामी दयानंद सरस्वती जी हैं, इन्होंने अठारह सौ पिचहत्तर में मुंबई में आर्य समाज की स्थापना की। मुंबई में आर्य समाज की स्थापना की और साथ ही अठारह सौ छिहत्तर में इन्होंने स्वराज्य का नारा दिया था, जो कि बाद में बाल गंगाधर तिलक जी ने आगे बढ़ाया था। नेक्स्ट है, गांधी जी को किस वर्ष सर्वप्रथम सत्याग्रह के दौरान गिरफ्तार किया गया था? 1906 में, 1908 में, 1913 में, 1917 में। तो गांधी जी को सबसे पहले कब गिरफ्तार किया गया? 1908 में गिरफ्तार किया गया था। गांधी जी को सबसे पहले कब गिरफ्तार किया गया था? 1908 में। क्यों किया गया था? क्योंकि जो दक्षिण अफ्रीका के अश्वेत नागरिक, दक्षिण अफ्रीका में जो भारतीय मूल के अश्वेत नागरिक रहते थे, उनको उनके अधिकार दिलाने के लिए गांधी जी ने एक सत्याग्रह चलाया था। उसी समय इनको दो माह के लिए गिरफ्तार किया गया था, कारावास में डाल दिया गया था। नेक्स्ट है, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश सरकार द्वारा सत्ता हस्तांतरण का कारण था। इसी दिन कांग्रेस ने स्वराज्य की मांग की थी? नहीं। इसी दिन भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ था? नहीं। अंतरिम सरकार बनने की वर्षगांठ के अवसर पर? नहीं। इसी दिन जापानी सेनाओं ने एडमिरल माउंटबेटन के सामने आत्मसमर्पण किया था। हाँ, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश सरकार द्वारा सत्ता हस्तांतरण का कारण था कि उसी दिन जापान की सेना के जो एडमिरल थे उन्होंने माउंटबेटन के सामने आत्मसमर्पण कर दिया था, जो आगे चलकर बाद में ये भारत के वायसराय भी बने थे। कौन? माउंटबेटन भारत के क्या बने? वायसराय। नेक्स्ट है, बंगाल में स्थायी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू किया गया था? बंगाल में स्थायी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू किया गया था? Robert Clive, Warren Hastings, Wellesley, Lord Cornwallis. तो स्थायी बंदोबस्त बंगाल में किसके द्वारा लागू किया गया था? लॉर्ड कॉर्नवॉलिस के द्वारा। जो स्थायी बंदोबस्त है ये होता क्या है? स्थायी बंदोबस्त एक भू राजस्व व्यवस्था होती थी जो उन सत्रह सौ तिरानवे में सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवॉलिस बंगाल के गवर्नर जनरल बंगाल के गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवॉलिस के द्वारा स्टार्ट की गई। इसमें जमींदार वर्ग के द्वारा कुछ भूमि कृषक को दी जाती थी, जिसके बदले उनसे कर वसूल किया जाता था। जब वो कर न दे पाते थे तो उनको उस ज़मीन से अपदस्थ कर दिया जाता था। किसने स्टार्ट की थी स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था? लॉर्ड कॉर्नवॉलिस ने। नेक्स्ट है, भारत में गरम दल के प्रमुख नेता थे मोतीलाल नेहरू, गोपाल कृष्ण गोखले, वल्लभ भाई पटेल, बाल गंगाधर तिलक। तो गरम दल के प्रमुख नेता कौन थे? बाल गंगाधर तिलक जी। दो दल होते हैं, गरम दल और नरम दल। तो गरम दल में क्या होता है कि जो अपनी मांगे दृढ़ता के साथ सामने रखे, हड़ताल या प्रदर्शन करें, वो गरम दल में होते हैं। गरम दल में जो बाल गंगाधर तिलक जी हैं, ये एक प्रमुख भूमिका निभाई है इन्होंने, अब बहुत सी मांगे रखी हैं। और जो बाल गंगाधर तिलक जी हैं, इन्होंने 1916 में home rule league home rule league आंदोलन की शुरुआत की। होम रूल लीग आंदोलन की शुरुआत की। कहाँ से की थी? बेलगांव कर्नाटक से। कहाँ से की थी? बेलगांव कर्नाटक से स्टार्ट की थी, बेलगांव कर्नाटक से बाल गंगाधर तिलक जी ने। नेक्स्ट है, सिविल सेवा में चयनित पहले भारतीय हैं सत्येंद्र नाथ टैगोर, सरोजनी नायडू, लाला लाजपत राय, सी आर दास। तो सिविल सेवा में चयनित पहले भारतीय कौन है? सत्येंद्र नाथ टैगोर जी। और सिविल सेवा से बर्खास्त किए जाने वाले पहले भारतीय कौन हैं? सुरेंद्र नाथ बनर्जी। कौन है? सुरेंद्र नाथ बनर्जी। और सिविल सेवा का जनक किसे कहा जाता है? सिविल सेवा का जनक कहा जाता है कॉर्नवॉलिस को, कॉर्नवॉलिस को। और स्थायी बंदोबस्त के जनक किसे कहा जाता है? स्थायी बंदोबस्त के जनक भी लॉर्ड कॉर्नवालिस को और सिविल सेवा के जनक भी लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है। पहले भारतीय चयनित किए जाने वाले सत्येंद्र नाथ टैगोर और बर्खास्त किए जाने वाले सुरेंद्र नाथ बनर्जी। नेक्स्ट है, सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली को भारत में किस अधिनियम के तहत, भारत में किस अधिनियम के माध्यम से लागू किया गया? भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, मार्ले मिंटो सुधार 1909, मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार 1919, भारत सरकार अधिनियम 1935। तो सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली को मार्ले मिंटो सुधार 1909 के द्वारा लागू किया गया। इसमें मार्ले ने इन सुधारों की तुलना ड्रैगन के बीजों से की है। किससे की है? ड्रैगन के बीजों से की है। इसमें जो मुस्लिम होते थे, मुस्लिम वर्ग होता था, उनकी पृथक निर्वाचन प्रणाली दी हुई है। जो ये सुधार है मार्ले मिंटो सुधार, इसमें मुस्लिमों को अलग करने की निर्वाचन प्रणाली दी गई है और मार्ले ने इसे ड्रैगन के बीजों से इसकी तुलना की है। नेक्स्ट है, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में निम्न में से किसने भाग लिया था? अरुणा आसफ अली, सुचेता कृपलानी, सरोजनी नायडू, कल्पना चावला। तो किसने भाग लिया था? सरोजनी नायडू ने। जो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन है ये लंदन में हुआ था।
इसमें सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में एक साइमन कमीशन का गठन किया गया था। उसी के द्वारा इसी के बारे में यह एक बैठक लंदन में आयोजित की गई थी, जिसे गोलमेज सम्मेलन के नाम से जाना गया। ये तीन हुए थे, 1930 में पहला गोलमेज सम्मेलन, 1931 में दूसरा और 1932 में तीसरा। जो 1931 में दूसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ, इसमें कांग्रेस की तरफ से तीन लोगों ने भाग लिया। किसने? सरोजिनी नायडू ने, मदन मोहन मालवीय जी ने और महात्मा गांधी जी ने। और एक अकेले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने इन तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था। कौन थे वो? Doctor B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar ji ने पहले गोलमेज सम्मेलन 1930 में भाग लिया, दूसरे गोलमेज सम्मेलन 1931 में भी और तीसरे गोलमेज सम्मेलन 1932 में भी भाग लिया था। तो ये थे आज के आधुनिक इतिहास के जो भी क्वेश्चंस इम्पोर्टेंट बनते हैं। ऐसे ही हम धीरे धीरे करके आधुनिक इतिहास, फिर प्राचीन और मध्यकालीन इतिहास कवर करेंगे। तो एक बार फटाफट इनका रिवीजन कर लेते हैं जिसे हमें अच्छे से याद हो जाएं। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य का लक्ष्य रखा गया? लाहौर अधिवेशन में। कब हुआ था ये लाहौर अधिवेशन? उन्नीस सौ उनतीस में। नेक्स्ट है, बारदोली सत्याग्रह के नेता कौन थे? बारदोली सत्याग्रह के नेता थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। बारदोली की महिलाओं ने इनको सरदार की उपाधि दी थी, बाद में इन्हें गांधी जी ने सरदार की उपाधि दी। नेक्स्ट है, वेदों की ओर लौटो किसका कथन है? वेदों की ओर लौटो दयानंद सरस्वती जी का कथन है, जिनको स्वामी की उपाधि खेतड़ी के महाराजा ने दी थी और 1875 में इन्होंने मुंबई में आर्य समाज की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, गांधी जी को किस वर्ष सर्वप्रथम सत्याग्रह के दौरान गिरफ्तार किया गया था? 1908 में गांधी जी को सत्याग्रह के दौरान गिरफ्तार किया गया था। नेक्स्ट है, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश सरकार द्वारा सत्ता हस्तांतरण का कारण था। इसी दिन जापानी सेनाओं ने एडमिरल माउंटबेटन के सामने आत्मसमर्पण किया था। बाद में आगे चलकर माउंटबेटन भारत के वायसराय भी बने थे। नेक्स्ट है, बंगाल में स्थायी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू किया गया था? बंगाल में स्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा लागू किया गया था। नेक्स्ट है, भारत में गरम दल के प्रमुख नेता कौन थे? भारत में गरम दल के प्रमुख नेता बाल गंगाधर तिलक जी हैं, जिन्होंने होम रूल लीग आंदोलन की शुरुआत की थी बेलगांव कर्नाटक से। नेक्स्ट है, सिविल सेवा में चयनित पहले भारतीय सत्येंद्र नाथ टैगोर जी सिविल सेवा में चयनित पहले भारतीय थे। सिविल सेवा की स्थापना किसने की थी? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली को भारत में किस अधिनियम के माध्यम से लागू किया गया? मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम 1909 के द्वारा, जिसमें मार्ले का अर्थ होता है भारत सचिव और मिंटो का अर्थ होता है वायसराय। नेक्स्ट है, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में निम्न में से किसने भाग लिया था? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में निम्न में से सरोजनी नायडू ने भाग लिया था। किसने भाग लिया था? सरोजनी नायडू ने। इनके साथ ही कांग्रेस के दो लोगों ने भाग लिया था, एक तो गांधी जी ने, गांधी जी ने और दूसरा मदन मोहन मालवीय जी ने, मदन मोहन मालवीय जी ने। तो ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस, इनको हम अच्छे से याद रखेंगे। थैंक यू, जय हिंद।